हेलो बच्चों, कैसे हैं आप? उम्मीद करती हूँ आप बढ़िया और एकदम मज़े में होंगे। तो आइए बच्चों, आज के अध्याय में हम मीराबाई के पद पढ़ेंगे। तो बच्चों, कौन थी मीराबाई? बच्चों, मीराबाई श्री कृष्ण की अनन्या भक्तन थी, जिनका विवाह तो राजमहल में हुआ था, लेकिन उन्होंने राजमहल की सारी सुख सुविधाओं को ठुकरा दिया और मंदिर में जा बसी और वहाँ उन्होंने श्री कृष्ण को अपने पति के रूप में स्वीकार किया और जीवन पर्यंत वो श्री कृष्ण को अपने पति मानती रहीं और उसी के आधार पर उन्होंने कुछ पद लिखे, उनके पद श्री कृष्ण पर ही आधारित है। तो यही पद, इनमें से कुछ अंश आपके इस अध्याय में दिए गए हैं, जिन्हें हम समझेंगे, पढ़ेंगे। सबसे पहले इस अध्याय में आए कठिन शब्दों को जान लेते हैं। वे शब्द हैं पूंजी, सदगुरु, छाणी, संतन, सींची और कृपा। इन शब्दों का उच्चारण भली प्रकार कीजिए बच्चों और लेखन का अभ्यास कार्य कीजिए। तो हम पहला पद पढ़ते हैं इसमें, जो है बसो मोरे नैनन में नंदलाल। नैनन यानी कि मेरी आंखों में, बसो मेरे नैनन में नंदलाल, मोहनी मूर्ति सांवरी सुरती, यानी कि सांवली सी सूरत। मोहनी मूर्ति सांवली सुरती, नैना बने विशाल। मोर मुकुट मकराकृंद कुंडल, अरुण तिलक दिए भाई, अधर सुधा रस मुरली राजती, उर बैजंती माल। क्षुद्र घंटिका कटितप शोभित, नुपुर सबद रसाल, मीरा पत संतन सुखदाई, भगत भजत गोपाल। तो इस पद के द्वारा मीराबाई ने बताया है कि हे श्री कृष्ण, हे नंदलाल, मेरे नयनन में आकर बसो, तुम्हारी मोहनी सूरत, सांवली सी सूरत मेरे नैनों में बसा दो। तुम्हारा वो सुंदर सा मुकुट, मोर मुकुट इतना सुशोभित हो रहा है तुम्हारे ऊपर, तिलक जो तुमने अपने माथे पर लगाया हुआ है, और तुम्हारे अधरों यानी कि तुम्हारे होंठों पर मुरली विराजती है, वो बहुत ही सुंदर प्रतीत होती है। गले में वैजंती माला है और तुम्हारी कन जो कमर है उसमें घंटिका छोटी छोटी बंधी हुई है। नुपुर, तुम्हारे पैरों में नुपुर यानी कि पायल जो छम छम करती है, वो तुम्हारे रूप को और भी सलोना बना देती है। मीराबाई कहती है, हे प्रभु, तुम संत लोगों के सुखदाई हो, उनके जीवन में सुख लाने वाले हो, सब पर अपनी कृपा यूं ही बरसाते रहना मेरे प्यारे नंदलाल। तो अगले पद की ओर बढ़ते हैं बच्चों। अगला पद इस प्रकार है कि मेरे तो गिरधर गोपाल दूसरो ना कोई, जाके सिर मोर मुकुट मेरो पति सोई।
छांडी दई कुल की कानी कहाँ करे कोई, संगत ठिड़ बैठी लोक लाज खोई। अंसवन जल सिंची प्रेम बेली बोई, दधिमती घृत काड़ी लियो डारी छदई। भगत देखी राजी भई जगत देखी रोई, दासी मीरा लाल गिरधर तारो अब मोई। लोक का अर्थ है बच्चों लोक लज्जा, यानी कि लोगों द्वारा दी गई लाज। घृत का अर्थ होता है, क्या होता है? घी निकालना। तो इस पद में मीराबाई ने कहा है, मीराबाई जो श्री कृष्ण की अनन्या भक्तन थी, पूरा जीवन उन्होंने श्री कृष्ण की भक्ति में लगाया और उसी पर आधारित उन्होंने पद लिखे हैं, जिनमें से कुछ पद आपके सामने हैं, उन्हीं में से एक पद है जिसकी व्याख्या की जा रही है। इसमें कहा गया है कि हे गिरधर गोपाल, तुम्हारे अलावा मेरा कोई दूसरा है ही नहीं, जिसके सिर पर मोर मुकुट है मेरा तो पति वही है, अर्थात श्री कृष्ण को ही मैंने अपना पति मान लिया है। छांडी दई कुल की कानी कहाँ करे कोई, मैंने अपने कुल को छोड़ दिया है, सब कुछ त्याग दिया है। संगदन धिक बैठी लोक लाज खोई, संगत लोगों के साथ ले ली है मैंने और मैंने लोक लाज सब खो दी है, अर्थात कोई मेरे विषय में कुछ भी कहे अब मुझे उससे कोई फर्क नहीं पड़ता है। अंसवन जन सीजी प्रेम बेली बोई, अर्थात मैंने अपने आंसुओं से प्रेम रूपी बेल को सींचा है, अब उसमें आनंद रूपी फल आने लगे हैं जो मुझे आनंदित कर रहे हैं। जिस प्रकार दही मत कर उसमें से घी निकाला जाता है और छाछ अलग कर दी जाती है, उसी प्रकार मैंने भी भगवान की भक्ति में अपने को रमा दिया है और सांसारिक मोह के बंधनों को मैंने अलग कर दिया है, अर्थात सांसारिक बंधनों से मैं अब दूर हो गई हूँ। अब केवल मेरा एक ही लक्ष्य है, वो है श्री कृष्ण की भक्ति। तो चलिए हम तीसरे पद की ओर बढ़ते हैं। वे इस प्रकार है, मीराबाई जी कहती हैं कि पायो जी मैंने राम रतन धन पायो, वस्तु अमोलक दी मेरे सदगुरु, कृपा करी अपनायो। जन्म जन्म की पूंजी पाई, जग में सभी खुवायो, खर्चे नहीं कोई चोर न लेवे, दिन दिन बढ़दा सवायो। सत की नाव खेवटिया सतगुरु, भव सागर तरायो, मीरा के प्रभु गिरधर नागर, हरक हरक जस गायो। अमोलक यानी कि अनमोल और खेवटिया यानी कि नाव को पार लगाने वाला। तो इस पद के माध्यम से मीराबाई कहती हैं कि मैंने तो राम रूपी धन पा लिया है, मुझे एक अनमोल वस्तु किसके द्वारा दी गई है? मेरे सदगुरु द्वारा दी गई है।
ये कृपा उनकी मेरे ऊपर बनी रहे। ये जन्म जन्म की पूंजी मैंने पा ली है, जिसे जग में खोया नहीं जा सकता, ना ही ये खर्च की जा सकती है पूंजी, ना ही कोई चोर इसे चुरा कर ले जा सकते हैं। ये तो प्रेम रूपी ऐसी पूंजी मैंने पाई है जो दिनों दिन बढ़ती ही चली जाएगी। सत की नाव, अर्थात मेरे सच की नाव के खेवटिया कौन है? सतगुरु, यानी कि गुरु ही मेरी इस नाव को पार लगाएँगे, तभी तो ये भव सागर, संसार रूपी कठिन परिस्थितियों वाला सागर जो है वो पार लग पाएगा। तो मीराबाई कहती है कि मीरा के तो प्रभु गिरधर नागर हैं, हरक हरक जस गायो, अर्थात वो खुशी खुशी से प्रभु के गीत गा रही है, श्री कृष्ण के गीत गा रही है कि मैंने तो ईश्वर को पति के रूप में पा लिया है, मैं बेहद उत्साहित हूँ, आनंदित हूँ। मैंने सांसारिक लोक लज्जा और मोह माया सब कुछ त्याग कर केवल ईश्वर की भक्ति, उनकी साधना में अपने जीवन को समर्पित कर दिया है। तो ये थी मीराबाई जिन्होंने जीवन पर्यंत क्या कार्य किया, केवल श्री कृष्ण की भक्ति। तो बच्चों, इस तरह मीराबाई के विषय में आप और भी जानकारी प्राप्त करें और उनके द्वारा लिखी गई पदावली को कंठस्थ करने का प्रयास करें। बेहद ही बढ़िया पद उन्होंने लिखे हैं, जिन्हें पढ़िए और आनंदित हो जाइए। अब इसका अभ्यास कार्य आप स्वयं कीजिए।